वेल गाइस, अगर आप neet 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो क्या आपको ये पता है आप जो NCERT पढ़ रहे हैं वो पुरानी NCERT या न्यू NCERT है? अब देखिए आपकी NCERT को अपडेट किया गया है और वो क्या-क्या अपडेट है, इन सारी पॉइंट्स को हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। भरे यूटी पर आपको ये जानकारी कोई भी नहीं दिया होगा और अगर neet 2023 में अगर सवाल बन गए तो हम क्या कहेंगे कि सर ये आउट ऑफ NCERT था। नहीं बेटा, ऑलरेडी ऑफिशियल वेबसाइट पर NCERT ने अपडेट कर दिया अपने न्यू NCERT को जी। तो इस वीडियो को, ये वीडियो बहुत ज्यादा लेंदी हो जाएगा, इसके लिए हम लोगों ने इसके दो पार्ट्स रखी हैं, Class 11th और क्लास 12th जी। तो Class 11th का ये वीडियो होगा और क्लास 12th हम आपको कल प्रोवाइड करवा देंगे जी, ठीक है। तो without wasting any further time आइए हम लोग हमारे इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले हम लोग Class 11th की सारी पॉइंट को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। आइए जी, अगर हम देखेंगे तो सर Class 11th में जो सबसे पहला चैप्टर है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, वहां पे बदलाव की गई है जी। अब देखिए पुरानी NCERT क्या कहती है कि जो फंगस है उनके अंदर जो सेल वॉल होता है वो विदाउट सेल्यूलोज होता है, प्रेजेंट है सेल वॉल लेकिन विदाउट सेल्यूलोज। न्यू NCERT क्या कहती है सर, प्रेजेंट है विद काइटिन्स, ठीक है। तो एक ये पहला चेंज है, एक बार आप लोग चेक कर लीजिएगा, ठीक है। अपनी NCERT आप लोग खोलकर बैठिए। सेकंड बदलाव किया गया है मुन्ना वायरस के सेक्शन में जी। देखिए ओल्ड NCERT ये कहता है कि जो नेम वायरस और वेनम है उसको पास्चर अंकल ने दिया है, ठीक है। पुरानी NCERT ने ये लिखा था जी, ओके, जो हम भी पढ़ रहे थे। न्यू NCERT में पास्चर अंकल का नामो निशान हटा दिया गया है, ठीक है। यहां पर इवेनोस्काई के बारे में बातें की जा रही हैं जी, ये भी आप लोग चेक कर लेंगे क्या वो आपके NCERT में है या नहीं है, ठीक है। सेकंड बदलाव। थर्ड जो चेंजेस की गई है वो डायग्राम में की गई। अब देखिए एनिमल किंगडम का जो डायग्राम था, पुरानी NCERT कहती है कि जो मेरा पॉरीफेरा है उनके अंदर सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, उसके बाद सीधा स्ट्रेट लाइन और पॉरीफेरा। अब न्यू NCERT में सर डायग्राम में बदलाव करके क्या बता दिया गया मेरे प्यारे बालकों कि जो पॉरीफेरा है वो मोस्टली असिमेट्रिकल होता है, मोस्टली। अब यहां से सवाल बन सकता है, बहुत प्यारा सवाल बन सकता है, ठीक है। फिर इनके सिलोम के बारे में सवाल बन सकता है कि भैया ये क्या है, मेरे असिलोम है, है ना, असिलोमेट आपके होते हैं जी, ध्यान देंगे सभी लोग। तो ये तीसरी चेंजेस की गई हैं जी। आइए अगला चेंज किया गया है सेल यूनिट ऑफ लाइफ में बहुत ज्यादा बदलाव किया गया है, मैक्सिमम चेंजेस इसी चैप्टर में किया गया है। देखिए पुरानी NCERT में ये था ना कि lipid component of the membrane mainly consist of phosphoglycerides. अब इस पूरे उस टॉपिक को ना हटा दिया है, उस पूरे पॉइंट को हटा के देखिए अब क्या लिख, लिखते हैं वो, मैंने रेड में यहाँ पे लिखा हुआ है क्या कि in addition to phospholipid membrane also contain the cholesterol, ठीक है, मेम्ब्रेन कोलेस्ट्रॉल भी कंटेन करते हैं। तो ये न्यू NCERT में लिखा गया, सवाल बन सकता है कि ये बताइए कि लिपिड के साथ कौन सी एक ऑर्गेनिक कंपाउंड आपको मिलती है, कोलेस्टेरॉल, ठीक है, ध्यान रखेंगे सभी लोग। अगला जो चेंजेस किया गया है, पुरानी NCERT ये कहती है कि amoeba the contractile vacuole is important for osmoregulation, sorry excretion, लेकिन न्यू NCERT क्या कहती है कि जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है मुन्ना वो ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन के लिए आपके पास इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
ये बदलाव एक किया गया आपके पास। पुरानी NCERT में सिर्फ एक्सक्रीशन लिखा है, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, और अब न्यू NCERT में आपके पास ऑस्मो रेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन। सवाल घूम सकता है, यहां पर भी आपको नचा सकते हैं। आइए अगला जो चेंजेस किया गया है मुन्ना, वो राइबोसोम का डायग्राम दिया हुआ था, लेकिन आपकी बारी नेमिंग कर दिया है। क्या कि जो हमारे पास लार्ज सब यूनिट ये वाला डायग्राम है, और जो पर्पल से शो करवाया जा रहा है वो मेरे पास स्मॉलर सब यूनिट है जी, ठीक है। आप लोग इस बात पर भी ध्यान गौर फरमाएंगे जी, ठीक है। अगला सवाल, अब देखिए अगला पॉइंट जो चेंज किया गया वो चेंज किया गया साइटोस्केलेटन के अंदर। पहला साइटोस्केलेटन को दो लाइन में एक्सप्लेन करके इस ऑर्गेनेल को खत्म किया था। कैसे? An elaborate network of the filamentous proteinaceous structure present in the cytoplasm is referred to as a cytoskeleton. पहले वाली NCERT ये सिर्फ कहती थी। न्यू NCERT क्या कहती है? An elaborate network of filamentous proteinaceous structure consisting of microtubules, microfilament and intermediate filament, ये मिलके साइटोस्केलेटन बनाते हैं। पेपर में सवाल आ सकता है मुन्ना की बताइए साइटोस्केलेटन किन किन चीजों से मिलके बना हुआ है, ठीक है। तो न्यू NCERT में अपडेट किया गया है, प्लीज इसको आप लोग अपडेट करके ले लेंगे, ठीक है। हम्म, अगला अगला जो आपका बदलाव किया गया है वो आपके पास इसके अंदर किया गया, एक्सोनीम के अंदर किया गया, सीलिया और फ्लैजिला के अंदर। देखिए पहले वाले NCERT में क्या था कि axoneme usually has a nine pair of doublets. पुरानी NCERT क्या कहती थी कि नाइन पेयर ऑफ डबलेट। अब देखो न्यू NCERT क्या कहती है, axoneme usually has nine doublet, pair को हटा दिया गया, पेयर को हटा दिया गया है, ठीक है। तो इस पॉइंट पर भी आप लोग ध्यान रखेंगे जी। And it is arrange radially, radially आपका अरेंज है, और पेरिफेरल में मेरे पास माइक्रोट्यूब्यूल्स मेरे प्रेजेंट होते हैं, और बीच में क्या होता है जी, सेंट्रली लोकेटेड मेरे माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं जी। ध्यान देंगे, देखिए छोटी छोटी पॉइंट को आपको गौर फरमाना पड़ेगा यार, ठीक है, आपको बहुत अपडेटेड रहना पड़ेगा। अगला जो किया गया बायोमोलिक्यूल्स में बदलाव किया गया। देखिए पुरानी NCERT ये कहती है कि एक हेल्दी इंडिविजुअल में, एक हेल्दी इंडिविजुअल में जो ग्लूकोज की जो कंसंट्रेशन होती है वो कितनी होती है जी, 4.5 से लेके 5.0 mm, ठीक है। आइए जी, अब न्यू NCERT देखिए क्या कहती है जी, 4.2 एम मोल पर लीटर से लेके 6 पॉइंट एम मोल पर लीटर, ठीक है। एक ये बदलाव आपकी की गई 2022 वाले किताब के चेंजेस में की गई है, ठीक है। आइए जी, और यहाँ पे कुछ चेंजेस नहीं की गई। चलिए आइए, अब cell cycle and cell division में भी बहुत मेजर चेंजेस की गई हैं। क्या चेंज किया गया है देखिए, देखिए पुरानी NCERT ये कहती है कि in animal mitotic cell division is only seen in the diploid somatic cell, है ना। पुरानी NCERT बस इतनी कहती है। अब NCERT पॉइंट ऐड करिए क्या, however there are few expectation, sorry कुछ मेरे पास यहां पर एक्सेप्शन यहां पे प्रेजेंट है जी, एक्सपेक्टेशन ही एक्सेप्शन कुछ प्रेजेंट है, ओके। क्या देखिए तो यहां पर लिखा गया है, ओके, जैसे कि मेल हनी बीज, ओके, ठीक है। मेल हनी बीज हमारे पास क्या होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं जी, ये हमारे पास, इनके पास 16 ही क्रोमोसोम्स होता है और ये माइटोसिस करते हैं जी। तो एक्सेप्शन के बारे में बात किया गया है यहाँ पर, ठीक है, इस पॉइंट को आप लोग ध्यान देंगे जी। अगला, प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में भी क्या बदलाव किया गया है, देखिए तो यहाँ पे लिखा गया है मेरे पास साइटोकाइनिन को लेकर, पहले स्कोगी एंड मिलर लिखा हुआ था, हम्म, आइए जी, अभी यहाँ पर लिखा गया है मिलर इटाल और ईयर भी मेंशन किया गया है 1955। तो आप लोग इस पॉइंट पर भी एक ध्यान देंगे जी, जो ये चेंज किया गया है जी। आइए अगला बदलाव एक और एक क्या किया गया है जी, पहले कजन सिर्फ लिखा हुआ था, है ना, पहले सिर्फ और सिर्फ, अ, इथिलीन के लिए कजन्स लिखा गया था, अब यहां पर बदलाव करके कजन्स और ईयर भी लिख दिया गया है, एच एच कजन्स इन 1910। अब यहां से बहुत ही सुंदर एक मैच द कॉलम बन सकता है आपका, ठीक है, तो इस पॉइंट को भी आप लोग ध्यान देंगे। अब देखिए breathing and exchange of gases में भी क्या बदलाव किया गया है। देखिए पहले सिर्फ और सिर्फ डायग्राम में ये लिखा हुआ था कि thin squamous epithelium of the alveoli, endothelium, okay, and basement substance, सिर्फ पहले इतना लिखा हुआ था। आइए अब ये समझा रहा है कि जो बेसमेंट सब्सटेंस है, सब्सटेंस है, it compose of thin basement membrane, जो किसको सपोर्ट कर रहा है जी, स्क्वैमस एपिथेलियम को सपोर्ट कर रहा है, ठीक है, and the basement membrane surrounding the single layer of the endothelial cell of the capillaries. ये पॉइंट लिखने के बाद वो डायग्राम में भी बदलाव किए हैं जी, है ना, पुराने डायग्राम में सिर्फ था बेसमेंट सब्सटेंस। अब देखिए न्यू NCERT क्या कहती है जी, squamous epithelium of the alveolar wall, one celled thick wall आपको देखने को मिलता है, वन सेल्ड थिक वॉल मतलब ये सेलुलर स्ट्रक्चर है आपके पास। आइए जी अगला अगर हम देखेंगे तो ये हमारे पास एंडोथीलियम ऑफ ब्लड कैपिलरी दिया गया है जी, ठीक है। तो ये कुछ मेजर चेंजेस की गई हैं, ठीक है, आप लोग ध्यान देंगे, सब लोग माइन्यूट माइन्यूट चीज पर ध्यान देना है आपको, ठीक है। आइए अब अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं जी। अब देखिए पुरानी NCERT में जो न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में क्या लिखा गया है कि मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन मिलकर आपके ब्रेन स्टेम्स को बनाते हैं, ये लिखा गया है। आइए अब न्यू NCERT ने उस पॉइंट को उड़ा दिया है, न्यू NCERT ने उस पॉइंट को उड़ा दिया है, इस बात के ऊपर भी आपको गौर फरमाना है जी, ठीक है जी। आइए जी अब एक और एक यहाँ पे क्या बदलाव किया गया है। अब देखिए पुरानी NCERT में ना आपके मेजर रीजन को एक्सप्लेन नहीं किया गया था। अब देखो न्यू NCERT कहती है three major region make up the brain stem. पहले क्या था जी, ब्रेन स्टेम के लिए बस इतना ही था कि मिड ब्रेन और हाइंड ब्रेन आपके ब्रेन स्टेम बनाते हैं। अब यहां पे क्या कहता है कि देखो तीन मेजर रीजन मिलकर बनाते हैं, कौन कौन से, mid brain, pons and medulla oblongata. समझ में आ रहा है, हाइंड ब्रेन के दोनों हिस्से को यहां पे इंक्लूड किया गया है, पॉन्स को और मेडुला ऑब्लंगेटा को। Brain stem forms a connection between the brain and the spinal cord. कितना मेजर पॉइंट लिखा गया यहां पर, ठीक है। आप टेंशन मत लीजिए, इसके पीडीएफ में टेलीग्राम पे डाल दूंगा, ठीक है, गो थ्रू कर लेना, ओके। आइए जी, तो इसकी पूरी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, Anmol Sharma live description box में लिंक दिया है, जाइए टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए और पीडीएफ का लाभ उठाइए। ये माइन्यूट चेंजेस हैं, क्लास ट्वेल्थ में भी कुछ मेजर चेंजेस की गई हैं, उसके बारे में डिस्कस हम लोग करेंगे आने वाले कल, कल के वीडियो में, कल वो वीडियो डाल दूंगा जी, ठीक है। तो इस पॉइंट पर सभी लोग ध्यान देंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि अनअकैडमी ने आप लोग के लिए NCERT बेस्ड टेस्ट सीरीज लाया है जिसका नाम है A to Z test series, A to Z test series जी। यहाँ पर NCERT लाइन वाइज आपकी एमसीक्यूज की प्रैक्टिस होती है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की, फ्री ऑफ कॉस्ट। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है जी, ठीक है। आइए जी, तो ये सेशन कैसा लगा do let me know in the comment section. मैं थोड़ा इसको स्पीड अप रखा बिकॉज आपका टाइम बहुत ही वैल्यूएबल है हमारे लिए। <clears throat> सो सॉरी। आइए, तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर करना है आपको, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोग के लिए अगर आप 23 का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। मिलते हैं आपको अगले वीडियोस में, अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद। चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Bye bye.